रीवा जिले के लिए दो हज़ार बाईस में कई उपलब्धियां हासिल हुई। साल के अंतिम कार्य दिवस पर जिले को बड़ी उपलब्धि हासिल हुई। कुशाभाऊ ठाकरे जिला चिकित्सालय रीवा को पंचानवे प्रतिशत अंकों के साथ गुणवत्ता प्रमाण पत्र प्राप्त हुआ। यह प्रमाण पत्र भारत सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के एन क्यू एस प्रोग्राम के तहत प्राप्त हुआ है। रीवा के अलावा प्रदेश के केवल दो जिला अस्पतालों को ही गुणवत्ता प्रमाण पत्र मिला है। इसमें जिला अस्पताल नरसिंहपुर को बानवे प्रतिशत अंकों के साथ तथा जिला अस्पताल दमोह को नब्बे प्रतिशत अंकों के साथ गुणवत्ता प्रमाण पत्र प्राप्त हुआ है। रीवा जिले अस्पताल केंद्र सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा निर्धारित मानकों पर किए गए मूल्यांकन में प्रदेश में सर्वश्रेष्ठ जिला अस्पताल बना है। इस तरह से रीवा जिले ने सफलता का नया शिखर चुना है। इस संबंध में कलेक्टर मनोज पुष्प ने बताया कि जिला चिकित्सालय रीवा में अधोसंरचना विकास तथा स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए पिछले तीन वर्षों से लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। विभागीय बजट के अतिरिक्त खनिज मद से भी जिला अस्पताल में कई महत्वपूर्ण कार्य कराए गए। जिला अस्पताल में दी जा रही सेवाओं तथा सुविधाओं का भारत सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की टीम द्वारा मूल्यांकन किया गया। अस्पताल में आई सी यू बेडों की स्थिति, ब्लड बैंक के संचालन, पैथोलॉजी दुर्घटना के बाद आपातकालीन सेवाएं देने तथा प्रसव की सुविधाओं का मूल्यांकन किया गया।
हम हमारे पूरे स्वास्थ्य विभाग की तरफ से आदरणीय सर को नौ वर्ष की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। सर, आपका इसी तरह शुभ आशीष हमें मिलता रहे, हम बराबर करते रहें। आ, सर, मैं इस कार्यक्रम को शुरुआत करना चाहता हूँ। इसमें तीन है। पहला एनक्वास का एक समीक्षा हो गया, मिशन किलकारी का सर ने कहा था कि ब्लॉक बाय ब्लॉक ओवरव्यू होना है।
N Q B S certification health की सर्विसेज के लिए और जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है, डिफरेंट क्लिनिकल फैसिलिटीज़ हैं, जो क्वालिटी है हमारे बेड्स के, ओ टी के और जो हमारा स्टाफ है उसका क्वालिटी कॉन्शसनेस कितना है, इन सभी पैरामीटर्स को लेके ये नेशनल लेवल एक्रेडिशन का एक मेथड है, जिससे कि हम ये देखते हैं कि हमारा अस्पताल बेहतर सुविधाएं देने के लिए कितना तैयार है और हमारे जो अस्पताल में डॉक्टर्स हैं, पैरामेडिकल स्टाफ हैं, वो कितना इसके लिए कॉन्शस है। अच्छी बात है कि जिला अस्पताल रीवा ने इसको प्राप्त किया है और बड़े अच्छे मार्क्स के साथ प्राप्त किया है। अभी जो तीन ज़िले के डिफरेंट अस्पताल विभिन्न ज़िलों के हुए हैं, उसमें रीवा जिला अस्पताल पचानवे परसेंट मार्क्स लाके सबसे अच्छे नंबर के साथ इसको उसने सर्टिफिकेट को प्राप्त किया है। तो लगातार डॉक्टर्स और हमारे स्टाफ इसमें काम कर रहे थे। जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है इसमें भी लगातार काम हो रहा था। पिछले दो सालों से हम लोगों ने इसके लिए प्रयास किया था। पिछले बार हम लोग इससे चूक गए थे कुछ सुविधाओं की कमी के कारण, लेकिन ये अच्छी बात है कि हमको ये सर्टिफिकेट प्राप्त हुआ है। अब हमारे लिए ये आवश्यक है कि हम जनता को बेहतर सुविधाएं प्रदान करें, क्योंकि जितने भी सर्टिफिकेशन होते हैं या जितने भी सुविधाएं होती हैं उसका उद्देश्य यही है कि हम कितना बेहतर अपने ग्रामीण अंचल से आने वाले लोगों को इसकी सुविधाएं प्रदान कर सकें। आज भी हम लोग जिला अस्पताल की इस उपलब्धि पर जो लोग इसमें शामिल थे उनको बधाई देने भी आए हैं और किलकारी अभियान के अंतर्गत मातृ शिशु स्वास्थ्य की समीक्षा भी कर रहे हैं कि हम लोग उसमें कहाँ कहाँ पिछड़ रहे हैं, कहाँ कहाँ अच्छा काम कर रहे
सर, कितनी बड़ी उपलब्धि मानी जा रही है?
हैं। अच्छी बड़ी उपलब्धि है क्योंकि रीवा में संजय गांधी अस्पताल और सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल के कारण जिला अस्पताल को भी साथ में उतना ही बेहतर बनाए रखना एक बड़ा चैलेंज है, क्योंकि बड़े बट वृक्षों के आसपास छोटे छोटे पौधों को पनपना थोड़ा मुश्किल होता है। हम विशेष तौर से सिविल सर्जन को और सी एम एच ओ साहब को बधाई देंगे कि इन्होंने उस मापदंड पे अपने खरे उतारा है और लगातार जिला अस्पताल बेहतर काम कर सके इसके लिए एफर्ट कर रहे हैं। अभी आपको पता है सौ बेड और इसमें इंक्रीज होने वाले हैं, नया यूनिट भी एक आगे डेवलप होने वाला है। तो हम लोग जिला अस्पताल को भी उसी स्टैंडर्ड का बनाना चाहते हैं ताकि हमारे पास तीन बड़े एस्टेब्लिशमेंट गवर्नमेंट सेक्टर में हो जाए। सुपर स्पेशलिटी और संजय गांधी के अलावा जिला अस्पताल भी बेहतर सुविधाएँ ग्रामीण क्षेत्र के लिए एक रेफरल पॉइंट बन जाए।